Hi friends, P K studio Kota में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप फोटो सेल करके पैसा कमाना चाहते हैं तो आज मैं एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं जहां पर आप फोटो अपलोड करके और वहां से आप पैसा कमा सकते हैं। तो यहां पर आज हम Shutterstock के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको Shutterstock पर अकाउंट बनाना पड़ेगा, जो मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि दोस्तों Shutterstock से संबंधित वीडियो मैं इस चैनल पर अपलोड करता रहूंगा कि किस तरह से आपको इस वेबसाइट पर वर्क करना है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। अगर आप मोबाइल में भी ये ब्राउज़र ओपन करके अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र के सर्च बार में सर्च करना है Shutterstock कंट्रीब्यूटर। जैसे आप Shutterstock कंट्रीब्यूटर सर्च करते हैं, सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की वेबसाइट ओपन हो जाती है। यहाँ पर आपको जो फर्स्ट वाली वेबसाइट दिख रही है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। अगर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है तो आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। हमें यहाँ पर नया अकाउंट क्रिएट करना है तो हम यहाँ पर साइन अप पर क्लिक करेंगे। जैसे आप साइन अप पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद कुछ टाइम लेगा और आपके सामने कुछ इस तरह का पेज या इंटरफेस ओपन हो जाता है। इस तरह का पेज और इंटरफेस ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको नेम डालना है, डिस्प्ले नेम डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है और पासवर्ड डालना है। तो यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी से मेरी जानकारी फिलिप कर लेता हूँ। मैं आपको यहाँ पर मेरा पासवर्ड भी शो करके दिखा दूंगा किस तरह के पासवर्ड आपको डालना है। तो यहाँ पर मैं अपनी डिटेल भर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप साइड पर देख सकते हैं कि इस तरह के आपको पासवर्ड क्रिएट करने हैं। तो यहाँ पर ये डिटेल फिलअप करने के बाद मुझे यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके जीमेल पर एक मेल चला जाएगा। तो हम फटाफट से चलते हैं जीमेल पर। अगर दोस्तों आपके वहाँ पर मेल शो नहीं होता है या मेल नहीं आता है तो यहाँ पर आप दोबारा मेल सेंड कर सकते हैं। इसके बाद हम मेल पर जाकर देखते हैं। यहाँ पर मेल पर जाकर देखने के बाद आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पर Shutterstock कंट्रीब्यूटर से मेल आया हुआ है। तो मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप यहाँ पर इसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं please click here To verify your email. तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट क्लिक करना है। आप जीमेल के लिंक पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आपकी डिटेल फिलअप करनी है। वैसे तो आपका अकाउंट बन गया है, लेकिन ये कुछ डिटेल्स वगैरह होती है वो भी आपको इसमें फिलअप करनी होती है। तो यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। आप मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया यहाँ पर मैं सेलेक्ट करने वाला हूँ। आप जिस भी कंट्री से हैं यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर एड्रेस लिखना है, इस पर जानकारी आप फिलअप कर देंगे। फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको बोलता है कि आप एक इमेज अपलोड करिए। तो यहाँ पर आप अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। इंटरफेस ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का पेज देखने को मिलता है। यहाँ पर आप इसे अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। जो आपकी इमेज है वह चार मेगापिक्सल से कम साइज की नहीं होना चाहिए। वही इमेज यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हैं। आप इमेज आप डी एस एल आर से भी शूट कर सकते हैं, मोबाइल से भी शूट कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो इमेज आप शूट करें वह एक प्रॉपर तरीके से शूट करें। मैं आगे वीडियो में आपको सब कुछ बता दूंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ओनली। मैं इस चैनल के जरिए शटरस्टॉक की वीडियो आपको देता रहूंगा और किस तरह आप अकाउंट पर अपलोड करेंगे, किस तरह सेल होगी, किस तरह आपको डिटेल भरनी है वगैरह वगैरह, मैं सारी जानकारी इसमें देता रहूंगा। यहाँ पर आप वीडियो भी अपलोड करके सेल कर सकते हैं और इस तरह आप इसे देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट मल्टीपल फाइल पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से कोई भी फ़ोटो चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने ये फ़ोटो चूज़ कर लिया और यहाँ ओपन करके और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप लेंगे तो ये यहाँ पर आपको अपलोड होती हुई नज़र आएगी। जैसे ये अपलोड होकर कंप्लीट हो जाती है तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पिक्चर अपलोड होना शुरू हो गई है। तो यहाँ पर दोस्तों ये पिक्चर अपलोड हो चुकी है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये फोटो हमने अपलोड कर दिए। जैसे आप यहाँ पर चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसकी डिटेल भरनी होती है। डिटेल भरने के बाद ही अपना फोटो सेलिंग के लिए तैयार होता है। तो मैं इसकी आगे की वीडियो में इस टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं। तो आज हमने इस वीडियो में केवल अकाउंट क्रिएट करना ही सीखा है कि आप Shutterstock पर किस तरह से अकाउंट बना सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो में अकाउंट बनाने में कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या होती है या आपसे अकाउंट नहीं बन पा रहा है, तो आप मुझे Instagram आईडी पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप इस वीडियो के नीचे comment कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।